Hello everyone, this is Ankita Awasthi, welcome to my channel Ankita's visions. बच्चों, आपके पास एक और मौका है एडमिशन पाने का। इन केस आपका एडमिशन कहीं नहीं हो रहा है तो मैं आपको ज़रूर से सजेस्ट करूँगी कि बीएचयू जैसी university सबको चाहिए होती है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको एडमिशन मिल सकता है। तो जो जो मैं बोल रही हूँ बस वैसा ही करना है। बेसिकली जो बीएचयू है उसने अपना Mop-up Round शुरू कर दिया और ऐसे ही वीडियो मतलब हम जिनका जिनका Mop-up Round या जिनकी जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल है जो फिर से ओपन हो रहा है, तो ये सारा नोटिस मैं आपको इसी चैनल पे प्रोवाइड कराऊंगी टाइम टू टाइम। आप उसके लिए बिल्कुल परेशान मत होइए। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि जब भी वीडियो अपलोड होता है, चाहे वो स्कॉलरशिप का हो, चाहे वो नोट्स का हो, चाहे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का हो, और चाहे वो किसी भी university के रजिस्ट्रेशन पोर्टल का हो, सबका वीडियो यहाँ पे मिलेगा। तो आपको चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब। तो चलो हम Mop-up Round की तरफ बढ़ते हैं कि बीएचयू ने अपना Mop-up Round जो शुरू किया है ऑनलाइन, इसका क्या कैसे क्या हम क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम आपको बोलेंगे कि आज है एक तारीख, तो बच्चों जिसको भी यहाँ पे अपना एडमिशन कैंसिल करना है तो प्लीज़ आज के ही दिन पे यहाँ पे एडमिशन कैंसिल कर सकते हो। तो इन केस आपके आपका विचार बदल रहा है, आपकी थिंकिंग बदल रही है कि नहीं यहाँ पे नहीं एडमिशन, मुझे कहीं और मिल जाएगा, तो फिर आप यहाँ पे एडमिशन को कैंसिल करा सकते हो। लेकिन आज ही आपके पास विड्रॉल करने का मौका है, अदरवाइज़ आपकी फिर फीस वापस नहीं आएगी। आप कैंसिलेशन कराओगे तो वो होगा नहीं और आपकी फ़ीस जो है वो टाइम पे वापस नहीं आएगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। दूसरी बात ये कि जो ये Mop-up Round है वो बेसिकली यहाँ पे आप एक चीज़ याद रखना, ये चार से छः के बीच में खुला है। समर्थ पोर्टल पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपका होगा, ओनली ऑनलाइन आपका लिखा हुआ है, कोई भी ऑफलाइन यहाँ पे नहीं चलेगा, जो भी रहेगा ऑनलाइन रहेगा। आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे चार बजे से लेकर चार तारीख से लेकर के छः तारीख के बीच में अपना रजिस्ट्रेशन कर देना है, जिससे कि जब भी यहाँ पे आगे लिस्ट आए तो उसमें आपका नाम आ जाए। अब हम बता रहे हैं कि कौन कौन से बच्चे यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं बेसिकली, और यहाँ पे कुछ भी ऐसा पढ़ने वाला नहीं है। यहाँ पे बस इतना ही लिखा है कि जितनी भी वैकेंट सीट है उनको फिल करने के लिए Mop-up Round कराया जा रहा है, और उस Mop-up Round की जो डेट है वो चार तारीख से लेकर के छः से अक्टूबर के बीच में है। तो यहाँ पे चार तारीख बारह बजे से शुरू होगा और छः तारीख रात बारह बजे तक का खत्म हो जाएगा। यहाँ पे एक बार देख लीजिए, लिखा हुआ है कि आ, कोई भी यहाँ लिखा एडमिशन, बट सिंपली देखो लिखा हुआ है who were previously registered for BHU UG admissions but currently do not hold any admission seat, वो यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वो एलिजिबल हो सकते हैं। मतलब जिनको जिनका यहाँ पे आ, हो चुका था एडमिशन, इन केस यहाँ पे सीट नहीं ले पाए उनका भी हो पाए हो जाएगा, और इन केस उनको कोई सीट नहीं मिली है तब भी उनका हो जाएगा। लिखा हुआ है, सबसे पहला आप यहाँ पे देख लीजिएगा, लिखा हुआ है the candidates who had cancelled withdrawal their allotment seat, मतलब आपकी जो सीट है उनको आपने कैंसिल कर दिया या विड्रॉल करा लिया है, वो बच्चे यहाँ पे Mop-up Round में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। दूसरा, कैंडिडेट हु डिफॉल्टेड और did not pay fees after seat allotment, आपने फीस सीट अलॉटमेंट के बाद आपने फीस सबमिट नहीं करी थी, आपका टाइम खत्म हो गया था, वो बच्चे भी यहाँ पे Mop-up Round में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। प्लस जो वेट लिस्टेड कैंडिडेट हैं इन रेगुलर और स्पॉट राउंड, जो रेगुलर स्पॉट राउंड में वेट लिस्ट कैंडिडेट थे, मतलब वेट लिस्ट में आए हुए थे, वो सारे बच्चे यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो बेसिकली ये आप तीन लाइंस पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है प्रॉपर तरह से। तो ये तीनों बच्चे अगर यहाँ पे अवेलेबल हैं तो यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अपना रजिस्ट्रेशन बेटा चार तारीख से लेके छः तारीख के बीच में कंप्लीट कर लीजिएगा। आपका बहुत ही कम मार्क्स भी होगा, एडमिशन होने का चांस बन सकता है, क्योंकि यहाँ पे मॉपअप राउंड तभी शुरू हुआ है क्योंकि यहाँ पे वैकेंसी अभी बहुत सारी हैं। इस वजह से मैं बोल रही हूँ कि आप सभी लोग यहाँ पे ज़रूर से पार्टिसिपेट कर लीजिएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है allotment shall be on the basis of merit list, their preferences choice of reservation policy. आपको यहाँ पे जो बेसिकली अलॉटमेंट जो होगा वो आपकी मेरिट बेस पे होगा, आपका जो मेरिट रहेगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका जो प्रेफरेंस चॉइसेस होगा और जो रिजर्वेशन पॉलिसी होगी उसके अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर किया जाएगा। अलॉटमेंट जो होगा वो वही सारी चीज़ों को देख करके होगा। लिखा हुआ है the merit of mop up round allotment will be independent of merit of regular round and spot round allotment and therefore will be incomparable. Basically यहाँ पे जो हमने आपको ये चीज़ बताई ना कि आपका किस बेसिस पे एडमिशन होगा, वो एडमिशन आपको मेन तीन लाइन ये याद रखनी है। ये तीन सारे बच्चे जो हैं ना ये यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अभी हम इंपॉर्टेंट डेट देख लेते हैं। तो यूजी कैंसिलेशन की बेटा जो आज लास्ट डेट है, आज लास्ट डेट बारह बजे से पहले पहले कैंसिल करा लेना। और आपकी डिक्लेरेशन वैकेंट सीट की जो लिस्ट है वो डिक्लेरेशन आपका तीन तारीख पाँच बजे से पहले हो जाएगा। फिर यहाँ पे start editing preference, in case आप पहले से यहाँ पे अवेलेबल हो, अगर आपने पहले से यहाँ रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आपको यहाँ पे एडिट वगैरह प्रेफरेंस वगैरह ये सारा सब एडिट करके वापस से ही अपनी प्रेफरेंस लिस्ट बना सकते हो। तो उसके लिए टाइमिंग आपका चार से छः, और जो बच्चे नए हैं वो तो आप पार्टिसिपेट कर ही सकते हो। तो उसके लिए चार से छः के बीच में आपको करना है, चार अक्टूबर से लेकर छः अक्टूबर के बीच में। सीट अलॉटमेंट डिक्लेरेशन राउंड वन में जो आएगा वो सात तारीख को आ जाएगा। फिर यहाँ पे फीस पेमेंट जो होगी वो आठ तारीख को आ जाएगी। फिर आपका जो सेकेंड राउंड आएगा टेंटेटिव और strictly done if required in case अगर सीट वैकेंट रह जाएंगी तो बेटा यहाँ पे स्पॉट राउंड टू मतलब राउंड टू भी यहाँ पे डिक्लेयर किया जाएगा। तो ये चीज़ भी याद रखना। तो आठ तारीख को यहाँ पे फीस पेमेंट का है और नौ तारीख को यहाँ पे आप देख लेना कि जो राउंड टू है स्टूडेंट पोर्टल का राउंड टू आ सकता है अगर रिक्वायर्ड होगा, मतलब अगर इनके पास वैकेंसी सीट अवेलेबल होंगी और बच्चे अभी वहाँ पे रह रहे होंगे तो फिर वो बच्चों का नाम उन सीट पे अलॉट कर देंगे, तो वो आपका नौ तारीख में आएगा। तो आठ तारीख को आपका रिजल्ट आ जाएगा, मतलब बेसिकली रिजल्ट जो है वो आपका सात तारीख को आएगा, आठ तारीख को फीस सबमिट करनी होगी और नौ तारीख को राउंड टू आ जाएगा अगर यहाँ पे अवेलेबल, वैसे मेरे हिसाबों से आएगा ज़रूर से। तो ये इंपॉर्टेंट नोटिस थी, तो हम आप सभी बच्चों को ये बोलेंगे ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपके बहुत सारे ऐसे फ्रेंड्स होंगे जिनको अभी भी बहुत ज़्यादा नीड होगी, उनका एडमिशन कहीं नहीं हो पाया है, इनके बहुत ही कम मार्क्स हैं ना, तो मैं सबको ये बोलूँगी कि पूरा साल ख़राब करने से अच्छा कि बी एच यू और डी यू जैसी university में आप एडमिशन ले सकते हो। और अभी बेटा BBAU का भी यहाँ पे आगे प्रोसीजर होने वाला है, तो उसके लिए आप परेशान मत होना। ankita awasthi, ankita, ankitas visions का जो चैनल है वो आपको हमेशा सपोर्ट करता रहेगा, आप उसके लिए बिल्कुल भी टेंशन में मत रहना। Okay, thank you so much. आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।